ऑटो रिक्शा संघ ने अपना किराया बढ़ाने की मांग कर दी है। जी हां, दो हज़ार चौदह से लेकर अब तक संघ का कहना है कि किराया नहीं बढ़ा है, किराया एक निर्धारित ही तौर पर लिया जा रहा है, जिससे संघ के लोगों को और जो ऑटो रिक्शा चालक हैं उनके परिवार को चलाना इस महंगाई में बहुत ही मुश्किल होता जा रहा है। आपको बता दें कि Lucknow जैसे शहर में आज मेट्रो भी है, ई रिक्शा भी चल रहे हैं, साथ में ओला से लेकर उबर कैब तक है, लेकिन एक बड़ी आबादी जो है आज भी ऑटो रिक्शा के ऊपर ही निर्भर है। खास तौर पे छात्र छात्राएं और जो बुजुर्ग वर्ग है Lucknow का, वो आज भी ऑटो रिक्शा से ही ट्रैवलिंग करना पसंद करता है। ऐसे में जो संघ के मेन हैं वो हमारे साथ हैं, आइए उनसे जानते हैं कि आखिर ये जो उनकी डिमांड है वो उसकी बेसिकली वजह क्या है। सर, आपका News18 में बहुत बहुत स्वागत है। सर, हमारा जो सवाल है कि आखिर ये ज़रूरत क्यों पड़ी?
देखिए, फरवरी दो हज़ार चौदह में लास्ट टाइम किराए को रिवाइज़ किया गया था पूरे उत्तर प्रदेश में, ऑटो रिक्शा, विक्रम टेम्पो जो भी हैं। तो किराए को जो बढ़ाने का जो जिम्मेदार संस्था है वो एस टी ए ही है और उसका फुल फॉर्म है स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी। तो फरवरी दो हज़ार चौदह से जैसे हम कुछ मुख्य मुख्य चीज़ों को लोग, जैसे गाड़ी का ईंधन, गाड़ी सी एन जी से चलती है तो सी एन जी के दाम इसमें वर्तमान में दोगुने से ज़्यादा हो चुके हैं। फरवरी दो हज़ार चौदह में उनचास रुपये छिहत्तर पैसे कीमत हुआ करती थी और आज लगभग सी एन जी की कीमत जो है निन्यानवे रुपये अंठानवे पैसे हो चुकी है। इसी तरीके से जो चालकों का वेतन होता है, जो जब किराया बढ़ाने का जो मानक है उसमें जो श्रम विभाग के द्वारा जो निर्धारित किया जाता है, तो वो आज की तारीख में वो भी लगभग दुगना हो चुका है। इसी तरीके से जो गाड़ी का मेंटेनेंस है उसकी उसकी भी जो आज की तारीख में लागत है वर्ष दो हज़ार चौदह के मुकाबले लगभग दुगनी है। इसी तरीके से गाड़ी का इंश्योरेंस है। ये तीन चार मुख्य कारण हैं जिसकी वजह से किराए को किराए को बढ़ाने का वजह है।
गलत है, पर देखा जाए तो एक तरह से ये सही भी कर रहे हैं। महंगाई जिस तरह बढ़ रही है तो डिसीजन इस सब की सही है, बट हम लोग के ऊपर दबाव पड़ेगा क्योंकि हम लोग छात्र हैं, थोड़ा सा हम लोग के लिए दिक्कत पड़ेगा।
देखिए, मैं कृष्णा नगर से बहुत ज़्यादा दूर आगे से आती हूँ। मेरा अभी जो नॉर्मल अभी किराया बढ़ा नहीं है, अभी मेरा एट्टी फाइव लग जाता है, बढ़ने के बाद मेरा वन फिफ्टी क्रॉस हो जाएगा। तो मेरी कॉलेज फीस से ज़्यादा मेरी ट्रैवलिंग का हो जाता है, इसलिए किराया बढ़ना मेरे लिए तो कुछ ज़्यादा ही ख़राब होगा।
तो आपने सुना, ये थे संघ के पूरे मेन अधिकारी जिन्होंने ये बताया कि उन्होंने इसकी मांग उठा दी है, सभी जिम्मेदार लोगों तक अपनी बात पहुंचा दी है। उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं, मैं आपको बता देती हूँ, जैसे रोजी रोटी पर संकट, इसके अलावा ईंधन बढ़ना, जी हाँ, उसके भी रेट ज़रा लगातार सी एन जी के बढ़ रहे हैं। तो ऐसे में उनका कहना है कि उन्हीं लोग के साथ आखिर ऐसा अन्याय क्यों हो रहा है। ऐसी और जानकारी के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। मैं Lucknow से अंजलि सिंह राजपूत, News18.